बिहार में जनसुराज की आंधी चल रही है। विगत कई वर्षों से जन, जनता के बीच जनसुराज का जो लहर देखने को मिल रहा है, उसमें तो बहुत से लोगों का योगदान है, मगर उसमें एक विशेष रूप से जो योगदान है चंद्रकेत कुमार सिंह उर्फ पिंकू सिंह का, ये जनसुराज के संस्थापक सदस्यों में से एक हैं। अभी वर्तमान में बिहार में राज्य कमेटी में ये अपना जन स्वराज में योगदान दे रहे हैं। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि इनका कुछ वक्तव्य परिचय के रूप में हो।
मैं चंद्रकेत कुमार सिंह उर्फ पिंकू, मोहद्दीनगर में एक छोटा सा एक पंचायत है मोहम्मदीपुर और उसी में एक कस्बा है मनियर, वहाँ का रहने वाला हूँ। जन सुराज का एक अभियान लेकर जब प्रशांत जी चले, जब प्रशांत जी की पहली भाषण मैंने सुना तो मुझे लगा कि बिहार को, बिहार जो बरसों से उपेक्षित है, जिस बात से यह बिहार का बड़ा ही ज्वलंत मुद्दा है और उनके साथ बिना किसी के पैरवी का मैं प्रशांत जी के विचारों के साथ जुड़ गया। और जुड़ने के बाद निरंतर इस विचार को गांव के गरीब किसान मजदूर के बीच हम रख रहे हैं।
इसी 2 अक्टूबर 2024 को बिहार में जो जनता का जो सैलाब कहिए जनसुराज के रूप में, वो एक राजनीतिक दल में परिणत होने जा रहा है, तो इसके लिए क्या तैयारी चल रही है?
2 अक्टूबर को पटना के वेटनरी कॉलेज के ग्राउंड में जन सुराज पार्टी की औपचारिक घोषणा होना है। हम लोगों का जन सुराज का लक्ष्य है कि 2 अक्टूबर को तक बिहार में जन सुराज अभियान कहिए जन सुराज आंदोलन से एक करोड़ लोग जुट जाएंगे और एक करोड़ लोगों की सहभागिता इस बिहार में परिवर्तन के लिए, इस बिहार में रोजगार के लिए, इस बिहार को शिक्षित बिहार बनाने के लिए उनकी सहभागिता होगी। और इस सहभागिता के साथ पूरे बिहार में एक जन सुराज अभियान नहीं, जन सुराज एक आंदो, जन आंदोलन होगा।
बिहार में आधी आबादी महिलाओं की है और महिलाओं की जो स्थिति है वो सबों से छुपी हुई नहीं है। सभी राजनीतिक दल, राजनीतिक दलों में महिलाओं की जो स्थिति है उससे हम सभी अवगत हैं। तो ये जन सुराज महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए ये क्या करेगी?
जितनी भी पार्टियाँ हैं बात जरूर महिलाओं की करती है, लेकिन जन सुराज जो बोलती है वह करती भी है। महिलाओं के आधी आबादी जो महिलाओं की है, इन महिलाओं की भागीदारी के रूप में 40 विधानसभा का सीट इस 200 बिहार के 243 सीट में 40 विधानसभा का सीट सिर्फ जन सुराज से महिलाएँ ही लड़ेंगी। और जो महिलाएँ बेरोजगार के रूप में हैं, कुछ काम करना चाहते हैं, कुछ उपार्जन करना चाहते हैं, कुछ रोजी रोजगार के लिए व्यवसाय करना चाहते हैं, उनको सस्ते दर पर ऋण भी मुहैया कराई जाएगी। मात्र चार परसेंट के दर पर ऋण मुहैया कराई जाएगी, ताकि वो छोटा-छोटा उद्योग, छोटा-छोटा व्यापार और भी कई तरह का रोजगार वो कर सकें, ताकि उनके परिवार में सुख शांति का अनुभूति हो सके।
विगत कई वर्षों से बिहार बेरोजगारों का एक तरह से कहिए तो फैक्ट्री हो गया है और बिहारी अभी मजदूर के रूप में जाने जा रहे हैं। तो पलायन और बेरोजगारी, इसके लिए ये जन स्वराज ये क्या कदम उठाएगी?
जन सुराज पलायन को रोकने के लिए बिहार में रोजगार के अवसर प्रदान करेगी, ताकि बिहार के युवाओं को बिहार में ही रोजगार मिल सके। आज बिहार की युवा अदर स्टेट में आठ से दस हजार की नौकरी के लिए भटक रहे हैं, ठोकरें खा रहे हैं। ट्रेन भर भर कर बिहार से मजदूर जा रहे हैं। इसको अगर कहा जाए कि बिहार मजदूर का फैक्ट्री हो गया है तो इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है कहने में। लेकिन इसको पलायन को रोकने के लिए बिहार में अच्छे रोजगार के अवसर प्रदान की जाएगी और बिहार के युवाओं को बिहार में ही दस, बारह और पंद्रह हजार की नौकरी बिहार में ही दी, दी जाएगी, ताकि बिहार के युवा बिहार में रोजगार कर सकें, बिहार में कोई व्यापार कर सकें या बिहार में कोई नौकरी कर सकें। इससे पलायन रुकेगा। और दूसरा, चार वर्ष से सोलह वर्ष के बच्चे को एक एक अच्छी शिक्षा की ज़रूरत है। वह भी शिक्षा को भी के स्तर जो आज शिक्षा की व्यवस्था पूरे बिहार में चरमरा गई है, इसको भी जनसुराज व्यापक पैमाने पर शिक्षा में सुधार लाकर और शिक्षा के क्षेत्र में हर प्रखंड में एक नेतरहाट विद्यालय के टक्कर का विद्यालय होगा और किसान, गरीब किसान मजदूर के बच्चे भी अच्छे शिक्षा ले सकेंगे।
चूँकि बिहार में अभी शराबबंदी है और शराबबंदी से संबंधित जो बिहार से जुड़े हैं उनका अलग अलग विचार है, तो बिहार में जो शराबबंदी है, शराबबंदी को जन स्वराज किस रूप में देखती है?
बिहार में शराबबंदी के नाम पर सिर्फ गड़बड़ी हो रही है। बड़े पैमाने पर बिहार में शराब की तस्करी हो रही है। इस शराब के तस्करी में बिहार के बड़े-बड़े लोग इस तस्करी के भाग बने हुए हैं, तस्करी में संलिप्त हैं और बिहार के गरीब मजदूर किसान नकली और जहरीली शराब जो खुलेआम बिक रहा है, बन रहा है, उसको पीकर अपना जान गंवा रहे हैं। इसलिए प्रशांत जी ने कहा कि अगर जनता का सुंदर राज बनेगा तो सरकार बनने के पंद्रह दिन बाद शराबबंदी को खत्म करेंगे।
ऐसा है कि अभी बिहार में जो भी राजनीतिक दल हैं, जो प्रमुख राजनीतिक दल हैं, उनका कहें तो एक अलग प्रकार का वोट बैंक है और जनसुराज जो आगे बढ़ रही है तो उस राजनीतिक दलों के वोट बैंक जो अभी जो परंपरा चल रहा है, सिस्टम बिहार में चल रहा है, तो उसको तोड़ने के लिए सभी समुदाय से, सभी वर्ग से जो सहभागिता जनस्वराज लेगी तो किस प्रकार से लेगी, क्या इसका योजना है?
बिहार के सभी वर्गों, वर्ग के लोगों को, सभी वर्ग में अच्छे और बुद्धिजीवी लोग हैं और बिहार के लोगों को ऐसा महसूस हुआ है कि बिहार के लोगों को सिर्फ जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर बांटकर सिर्फ वोट ली जा सकती है, वोट लिया जाता है। लेकिन जब वह देखती है कि हमारे बच्चे अशिक्षित हो रहे हैं, हमारे घर परिवार के नौजवानों को कोई रोजी रोजगार नहीं है, उसके लिए पलायन कर रहे हैं, तो वृद्धों के लिए कोई व्यवस्था नहीं है, तो इस परिस्थिति में उनके मन में ये जाति और धर्म के जो वोट की बात आ रही है उसके प्रति निश्चित तौर पर घृणा हो रहा है और उसको लगता है कि एक बार हमको अपने बेटे के नाम पर वोट देना चाहिए और अपने बेटे को शिक्षित बनाना चाहिए, अपने घर परिवार के लोगों को जो बाहर जाते हैं दस दस बीस हज़ार की नौकरी, दस पंद्रह हज़ार की नौकरी करने के लिए, उनको इसी बिहार में जो प्रशांत किशोर जी ने वादा किया है कि दस से पंद्रह हज़ार का रोज़गार इस बिहार में देंगे, उचित अच्छे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देंगे और वृद्ध माताओं को और वृद्ध बूढ़े और बूढ़ियों को दो दो हज़ार पेंशन देंगे और महिलाओं को कम ब्याज के दर पर चार परसेंट मात्र ब्याज के दर पर उनको ऋण मुहैया कराई जाएगी कोई व्यापार करने के लिए, रोजगार करने के लिए। इस आधार पर हम इस जाति और धर्म के के आधार पर जो लंबे समय से ठगते आ रहे हैं बिहार की जनता को, यह बिहार की जनता अब इस बात को समझ गई है कि मैं जाति धर्म के नाम पर ठगा ठगा जा रहा हूँ और इस बार वो अपने बेटे के नाम पर वोट करेगी, अपने पति के रोजगार के लिए वोट करेगी, अपने बच्चों के उचित शिक्षा के लिए वोट करेगी, वृद्ध माताओं और बूढ़े और बूढ़ियों के, बूढ़े और बूढ़ियों के 2000 पेंशन के नाम पर वोट करेगी, महिलाओं के रोजगार के नाम पर वोट करेगी और इस जाति और धर्म को बिहार से, बिहार के एक विकसित बिहार बनाने के लिए जाति और धर्म को दरकिनार करेगी।
एक अंतिम सवाल है, चूँकि ये जन स्वराज जो अभी कार्य कर रही है, इसको बिहार की जनता या बिहार में किस रूप में ये बदलाव के रूप में ये कार्य कर सकती है? और साथ ही और भी जो अभी जन स्वराज जिस ऐसा था कि मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग सब मिलते गए और कारवां बनता गया, तो बिहार की जो जनता है जन स्वराज से क्या आशा उम्मीद करके चलेगी जब भविष्य में, और क्या उनके ज़िंदगी का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उनको सुधारने में जन स्वराज किस प्रकार से सहभागिता निभा सकती है?
बिहार के सभी वर्गों के लोगों को लेकर जनसुराज एक नई सोच के साथ सरकार बनाएगी। सभी वर्गों के लोगों को भागीदारी सुनिश्चित करेगी बिहार में जनसुराज। जनसुराज के जो नेता होंगे, सर्वप्रथम बिहार में हमें लगता है कि जनसुराज के नेता महादलित परिवार से होंगे। इस तरह से बारी बारी से सभी दलों को, सभी वर्गों के को जनसुराज में पूर्ण अधिकार होगा, पूर्ण भागीदारी होगी। और प्रशांत किशोर जी का जो यह जन आंदोलन पदयात्रा के रूप में दो चल रही है, ये निरंतर बिहार के लिए चलता रहेगा। हो सकता है कि 2025 के इधर चुनाव होते रहेंगे और उधर प्रशांत किशोर जी का पदयात्रा भी चलते रहेगा, पदयात्रा भी चलेगा और चुनाव भी होगा। इस जन आंदोलन के माध्यम से एक नया बिहार बनेगा, एक नए बिहार की रचना में सभी जाति धर्म के लोगों को के साथ कोई भेदभाव नहीं, पूर्ण भागीदारी देकर, चाहे वो महादलित वर्ग के लोग हों, दलित हों, ईबीसी के लोग हों, ओबीसी के लोग हों, या हमारे अल्पसंख्यक भाई हों या सवर्ण हों, सभी लोगों को यह एक ऐसा दल होगा जो जात धर्म से ऊपर उठकर पूरे बिहार के सभी वर्गों के भागीदारी के साथ यह दल बिहार में एक जन जन आंदोलन के रूप में काम करेगी। और सर, और इस यह जन आंदोलन का परिणाम होगा कि यह यह एक शिक्षित बिहार बनेगा, यह युवाओं को पलायन से रोकेगा। बिहार देश के अग्रणी राज्य में गिना जाएगा। प्रशांत जी ने कहा कि यह भी संभव है अगर बिहार की जनता अगर जन सुराज को मौका देती है, अगर जनता अपने सुंदर राज को बनाने में कामयाब होती है, तो क्या पंजाब, हरियाणा, कलकत्ता और अन्य प्रदेश के लोग बिहार इतना विकसित हो कि अन्य प्रदेश के लोग आकर बिहार में काम करें। इसी कल्पना के साथ हम लोग भी पूरे तन मन से, हृदय से जन सुराज के साथ लगे हुए हैं और तमाम बिहारवासियों से भी अपील करते हैं कि आप एक सुंदर बिहार बनाने के लिए जन सुराज के भागीदारी बने और इस जन आंदोलन में प्रशांत किशोर का जो यह जन आंदोलन है, इस जन आंदोलन में आप भी भागीदारी बनकर सुंदर बिहार बनाने के लिए अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जय जन सुराज, जय बिहार, जय जय बिहार।
चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।